हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सभी लोग मेरा नाम लखी खंडिल वाल है तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि यह हम सीरीज चला रहा है जिसमें हम SST CGL 2021 का जो अभी exam prelims का exam conclude हुआ है उसके सारे important questions हम discuss कर रहे हैं तो इस वीडियो से पहले हम 11th April और 12th April की पूरी 6 shift हम discuss कर चुके हैं इस वीडियो में हम 13 April की 3 shift discuss करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो हमारा जो पहला question है वो है number series का जिसमें अगर आप देखें तो question tough क किस तरीके से बनाया जाता है या तो जो आपको number पूचा गया है वो बीच में दिया गया है तो यह कुछ तरीके होते हैं जिस तरीके से जो आपका question है वो tough बनाया जाता है because अगर यह number आपका last में पूचा गया होता यह question थोड़ा सा easy हो जाता लेकिन number आपको बीच में अब हम पहले के तीन जो हमारे नंबर से उनको तो हम ड्रॉप कर देते हैं डिल्कली हम जाते हैं थर्ड नंबर पर अब आपने देखा आपके पास है यहां पर 52 और 312 अगर आपको पता हो तो 52 इंटू 6 होता है आपका 312 ठीक है और अगर 312 में आपने एडिशन किया 8 का तो आप पहुचिंगे 320 तक अब हमें जो सीरीज है को समझ में हम आ सकती है कि जैसे आप देखा कि पहले आपने क्या करा पहले आपने इंटू करा 6 से ठीक है फिर जो आपका नेक्स नंबर आया उसमें हमने प्लस करा 8 का तो डेफिनिटली जो आपका इसके पहले का नंबर होग उसमें आपने प्लस का करा होगा 4 और जो उसके पहले का नंबर होगा उसमें आपने इंटू का करा होगा 2 because इसमें series किस तरीके से चल रही है? आप देखिये, series इसमें चल रही है पहले हम plus कर रहे हैं फिर into कर रहे हैं फिर plus कर रहे हैं फिर into कर रहे हैं और यहां पे जो numbers आ रहे हैं वो आ रहे हैं even form में तो यहां पे हमने 52 into 6 कर रहा था तो हमारे पास value आई 312 लेकिन यहां में हमारे पास कुछ X नंबर होगा जिसमें हमने 4 का एडिशन करा तो हमारे पास वैल्यू आएगी 52 ठीक है तो यहां पर हमारे पास X की वैल्यू आजाएगी 48 अब हम इस condition को satisfy कैसे करते हैं वो हम देखेंगे जो हमारा पहला टर्म है 24 ठीक है अब जो हमारा पहल टर्म है मतलब 24 इसमें अगर हम 2 का मल्टेप्लेकेशन करते हैं तो हमारे पास वैल्यू का आएगी 48 तो हमारे जो सही अंसर निकल के आया वह आया 48 और इस question में जो logic था वह में आपको बता हूं क्या था पहले आपने इंटू 2 करा तो आपके पास है 24 इंटू 2 48 फिर आपने सीरीज आपकी चल रही है नेक्स्ट है आपका alphabetical सीरीज का question जिसमें अगर आप देखें तो अगर आप इस type की जो table है अपने exam में बना लेते हैं तो आपको question solve करने में काफी आसानी होगी ठीक है अब हम सबसे पहले जो पहला term है वो निकालते हैं E, B, Y, V E से आप B पे गए तो दो alphabet आपने छोड़े B से Y पे गए तो दो alphabet आपने छोड़े Y से आप गए V पे ठीक है और V के बाद हमने दो alphabet छोड़े मतलब U और T तो जो हमारा first option आया वो आएगा S तो मस्तलब हमारा जो first alphabet होगा S तो option number 2 चला गया अब हम देखते हैं second second है आपका C, G, K, O C से आप ग पे तो एक, दो, तीन डॉप करें फिर O से आप गए एक, दो, तीन तो आपको साएगा S, S तो S, S आपने देखा तो option number 3 भी आपका चला गया अब हमारे पास option number 1 बचता है और 4 बचता है ठीक है अब हमने देखा कि third हमारे पास क्या है D, Y, T, O D से आप गए Y पे तो आपने एक, दो, तीन, चार, चार alphabet आपने करें drop तो आपको इसमें logic समझ में आया क्या था जो हमारा first वाला था alphabet उसमें हमने 2 alphabets drop करके हम पीछे जा रहे थे जो second वाला था उसमें 3 alphabets हमने करें drop और जो third वाला था उसमें हमने 4 alphabets drop करें तो directly हम जाते हैं, sorry, R से, sorry, D, Y, T, O तो O से हमने 1, 2, 3, 4, 4 alphabets हमने करें drop तो हमारे पास आया J तो हमारा जो सही answer होगा, वो होगा SSJ, SSJ हमारा fourth option भी नहीं है तो option number 1 हो जाएगा तो अगर आप मतलब सबसे important बात आपको क्या ध्यान रखना है कि इस तरह की table आप अपने exam में बना लीजे तो definitely आपको मतलब TCSJ जिस तरह के questions पूछ रहा है तो आपको 4-5 questions इस table से easily देखने को मिल सकते हैं यह है four letter clusters आपको दिये गाए हैं तो आपको बताना है इन में से तीन जो है वो एक तरीके के होंगे और एक है वो होगा different तो इस type के questions को solve करने की मैंने सबसे अच्छी trick निकाली है वो यह है कि यह तो आप पहले का connection last वाले से देखें या फिर आप last वाला जो alphabet है उसका connection देखें second last से ठीक है तो हम पहले का connection देखते हैं last से भी और डी वी और डी में आपने देखा तो हम कर रहे हैं एक alphabet हमने करा यहाँ पर drop व से य पर हमने एक आलफबट हमने कर कर रहा है तो यह वाले जो पहले वाले तीन हैं एक कंडिशन को सैटस्फाइब कर रहे हैं और फॉर्थ होगे आपका डिफ्रेंट तो यह हो जाएगा आपका सही आज यह वाले जो लेटर क्लस्टर वाले टीस पूछ रहा है इसकी मैंने आपको ट्रिक पहले ही बता दी है यह तो आप सेकंड लास का कनेक्शन देखी लास के साथ ओके नेक्स्ट है यह आईवरी का कोड आपको दिया गया है यह और आपसे कोड पूछ गया एक क्रीम का अब यह एक मैं काफी अच्छा क्वेश्चन कहूंगा बिकॉस मैं आपको बताओं कि इसमें कर आप कोडिंग निकालने बैट जाएंगे न यहाँ पर तो आपको कोड का पहले हम लिखेंगे जो next alphabet है जैसे I का हमने लिखा J, V का हमने लिखा W, O का हमने लिखा P, R का हमने लिखा S, और Y का हमने लिखा Z, तो जे, W, P, S, Z । यह हमारे पास आगया पूरा कोड, अब अगर आप ऊपर का यह वाला कोड देखते हैं तो वो definite alphabet थो आपको सेम मिले करेंगे लेकिन वो arrange किस तरीके से हैं वो arrange किये गए है reverse alphabetical order में तो मतलब शुरू हुआ है वो Z से फिर आया W W के बाद आया S फिर P और आपके पास आया J तो आपको समय लॉजिक समझ में आया क्या था जो आपको सबसे अच्छे तरीका बता रहा हूं directly आप इसमें option elimination का use करें तो क्रीम में आप ने देखा कि जो सबसे बड़ा वाला है मतलब जिसकी position last में वह वाला alphabet कौन सा है तो आप देखेंगे कि वह alphabet है आपका आर तो definitely जो हमारी starting होगी वह होगी आर के जो next alphabet होगा उससे तो हमारी starting होगी इससे तो जो हमारा option number 4 निकल के आ रहा है सही answer मतलब काफी लोगों को तो लगेगा कि मतलब क्या इतनी easily हम option elimination को use कर सकते तो मैं कहता हूं TCS तब कुछ options तो बहुत अच्छे से हो गया S, E का हो गया F, A का हो गया B और M का हो गया N अब हम इसको arrange करते है reverse alphabetical order में तो वह हुआ आपका S, N, F, D, B, S, N, F, D, B यह हो गया हमारा सही answer तो यह हो गया option number 4 logic मैंने आपको बताया क्या था सबसे पहले आपने यह जो आपको word दिया गया है इसका next alphabet आपने लिखा उसके बाद उसको आपने reverse alphabetical order में arrange कर दिया next है आपका यह question जो कि मतलब आप एक coding decoding का मानी है question जो की oh sorry coding decoding का नहीं यह आपका है order and ranking का question जो की mainly tcs सिर्फ banking के एक्जाम में पूछता था लेकिन पता नहीं अब वो ssc के एक्जाम में भी इने पूछने लगा है तो आप दिखेंगे कि आप से यहाँ पर बोल गया है five friends are top rank holders ठीक है the rank of h is just यह है आपके h h की rank है just above the rank of k and just below the rank of l ठीक है और i is at the top of the rank and j is not at the lowest rank अब जो आई है वो top पे है और j lowest नहीं है तो j मतलब यहीं कहीं आएगा और आप से क्या पूचागा है आप से पूचागा है lowest तो आपने देखा lowest क्या है कि ठीक है अब इस question में काफी लोग यह पूचेंगे कि j को आप कहां place कर सकते हैं तो j को आप कहीं भी रख सकते मैं इसको बताओं विकोज आप से क्या पूचा गया अब उस चीज़ पर ध्यान दीजे आप से क्या पूचा गया है क्योंकि j lowest पे नहीं आएंगे तो वह definitely यहां से कहीं से तो ऊपर ही आएंगे तो lowest पर आपके पास कौन आया के तो इस तरीके से आपको जादर दिमाग नहीं लगाना है आप डिरेक्ली देखेंगे कि आपसे question में क्या पूचा गया है उसे साफ से question को solve करेंगे ओके next है इस question में आपको यह बताना है कि कौन से दो इसमें symbols हैं जो आप exchange कर सकते हैं तो आपका यह जो है यह जो है answer 20 यहां पर satisfy हो जाएगा तो सबसे पहले हम देखते है कि divide का sign up कहां कहां पर रखे देख सकते हैं divide की जगे हमने रखा plus तो यहां पर divide की जगे plus आ सकता है आ सकता है divide की जगे minus नहीं आ सकता तो यह option चला गया ठीक है plus की जगे into अगर हम यहां पर plus की जगे into करते हैं तो यह definitely बहुत बढ़ा हो जाएगा तो यह भी नहीं हो सकता और हमने divide को exchange करा into से यहाँ पे भी हां तो यह option बी हो सकता है हमारे पास option number one और option number four साही आंसर निकल के आ सकते हैं तो हम सबसे पहले चेक करते है option number one plus की जगे हमने रखा divide ठीक है जो आपका option number fourth है यह होगा साही answer लेकिन फिर भी हम एक बार check कर लेते हैं यह हुआ आपका 28 28 plus यह आपका 14 इसमें divide का sign कहां पर है I guess यह divide का sign होगा अगर आप देखें तो टीस ने question print ऐसी तरीके से किया हुआ है कि उसमें divide का sign समझ भी नहीं आ रहा है कहां पर तो कि यह तो डिवाइड का sign यहां पर होगा 7 divided by 5 एक सिकेंड कि तो मैंने अब भी rectify किया जो आपका divide का sign ने वह आपको यहां पर दिया गया 7 divided by 5 तो चलिए हमने तीन options तो eliminate कर दिये थे तो डिरेक्टली हम इसमें जो फॉर्थ option है वह पूट करके देखते हैं यहां पर हमें divide की जागे लगाना है इंटू ठीक है तो यहां पर आया आपका divide और यहां पर आगया आपका कि पहले हमने देखा कि divide का sign रखके आप कहां कहां पर चेक कर सकते हैं क्योंकि यहां पर आपको rational number मिल रहा है तो definitely divide करने पर आपको एक integer value मिलेगी ठीक है तो उस तरीके से आप divide का sign रखके पहले options को eliminate कर सकते हैं दो options हमारे पास eliminate हो गए तो फिर हमने दो option और रखके देखे तो उस तरीके से हमने question को solve कर लिया इसके अलावा आप चाहें तो मेरे साथ instagram पर connect कर सकते हैं यह मेरा instagram का account lucky underscore खंडिलवाल आप चाहें तो मेरे साथ facebook पर भी connect कर सकते हैं facebook पर आपको मेरा WhatsApp का number भी मिल जाएगा तो आप चाहें तो WhatsApp पर connect कर सकते हैं सेम अगर आप चाहें तो मेरे साथ Twitter पर connect कर सकते हैं LKY photography है मेरा Twitter handle और आप चाहें तो टेलेग्राम चैनल भी जॉइन कर सकते हैं और नेक्स्ट है आपका question पोटाइटो का code है यह turnip का code है आपको code निकालना है radish का तो यह question काफी मतलब देखने में आपको typical लग सकता है बट यह question है आपका easy इसमें कुछ नहीं करना है जो भी आपके alphabetical की coding होगी उसको आपको multiply कर देना है 2 से अब मैं आपको बताता हूं कि यह वाला question भी आप option elimination से कैसे solve कर सकते हैं मैं आपको बताता हूं कि जब भी आप किसी number को 2 से multiply करेंगे तो गेशनेटी आपके पास एक even number औहेगा अब options में आप देखते हैं कि even number आपको कहां कहां पर मिल रहा है तो option नंबर one में आपको even number नहीं है तो यह चला गया option two सारी को option number one में मिल रहा- dolphin 19 और दमर अम्बर है चला गया option नमबर 2 में आपको मल रहा है 19 और नमबर चला गया option नमबर 3 में है आपका 1 तो ये भी आपका हो गया और नमबर तो ये भी चला गया मतलब आप देखिए कि हमने पूरा question solve भी नहीं किया हमने उसमें सिर्फ logic निकाला कि जैसे आपने देखा potato है तो P हो गया 16, O 15, T आपका 20, A1, T20 और आपका O 15 तो हमने कुछ नहीं करा है जो हमारी coding है उसका हमने कर दिया double तो हमने कर दिया double तो हमारे पास answer में जो भी हमारे पास value आएगी वो definitely हमारे पास even number के form में आएगी तो हमारे answer में जितनी values होंगी वो definitely सारी होंगी even number के form में अब यहाँ पे हमने देखा directly हमने option elimination का use कि आप देखेंगे यहाँ पे है one odd number चला गया यहाँ पे है 19 odd number चला गया यहाँ पे है one odd number चला गया सिर्फ आपके पास option number 4 बचता है जिसमें आपको सारे number even मिल रहे है तो वो definitely आपका सही answer होगा लेकिन मैं आपकी शान्ती के लिए एक बार आपको solve करके बता देता हूं रैडेश आर का कोड होता है 18 एका वन डी 4 आई 9 एस 19 और एच का होता है आपका 8 तो हमने डबल कर थर्टी सिक्स टू एट अच्छा यह आई का कोड 9 कैसे वो 18 होना चाहिए था और यह हो गया 38 और 8 का हो गया 16 तो मतलब यह यहाँ पे एक printing mistake है अब जिससे यहाँ भी अगर आप देखेंगे पिछले question में तो turnip मतलब आई का कोड यहाँ पे भी हुआ आपका 18 तो यह definitely TCS की है printing mistake तो शायद students ने इस अगर आएगा 18 को को के next question अगर आप देखें तो आपको यह कुछ इस तरीके से दिया गया है 15 और 12 से आपको पहुझना एक्यासी तक 18 पंदरा और 99 97 ठीक है तो इसमें लॉजिक क्या है मैं आपको बताता हूं पहले आपने कर रहा 15 प्लस 12 फिर आपने उसका multiply कर रहा 15 माइ इस अठारा और पंदरा तो अठारा और पंदरा वैलिवाई आपके बस 33 multiply कर रहा 18 माइनस 15 तो आपके बस वैलिवाई 3 तो आपके बस वैलिवाई 99 similarly आप देखें तो 17 में आप क्या number add करेंगे कि आप 120 तक पहुच सकते हैं तो डिरिकली हम इसमें options का यूज करते हैं 17 में आपने आइड कर रहा ग्यारा तो आपके बस आए 28 28 120 होता है नहीं तो यह चला गया 17 और 13 आपका होता है 30 और इनका जो difference है वह आया आपके पास 4 तो 13 to 4 120 तो यह option होगा आपका सही answer ठीक है कुछ नहीं है first number और second number का पहले आप करेंगे sum मतलब a plus b into a minus b ओके हाँ यह काफी अच्छा question में कमको मतलब यह इस टाइप के questions को reasoning में पूछ रहे हैं ओके तो इसको solve करने के सबसे अच्छा तरीका क्या होता है कि आप जो इसका एक यह जो डाइग्राम होता है इस तरीका बना ले तो पहले मैं सरकल ही बना लेता हूं अधावाइस चीज़ से काफी टिपिकल हो सकती है यह सरकल हमने बना लिया एक इसरकल हमने बना लिया दो और यह सरकल हमने बना लिया ती यह वाला सरकल ठीक है ओके तो आप से क्या पूछ गया है at least one of the three games मतलब जो भी स्टुडेंट्स हैं आपके कम स्नूकर चेस और टैनिस अब मैं आपको बताता हूं इस question को solve करने का सबसे अच्छे तरीका क्या होता है सबसे पहले आप देखेंगे कि यह जो बीच की value क्या है मतलब कौन से students ऐसे हैं जो की पूरे तीन game खेलते हैं अब आपने यहां पर देखा कि हाँ आपको यहां पर द इस नूकर चैस ठीक है ठीक है ठीक है तो टेल प्रूंस वी तो गेम्स जाल मतलब एक जो आपके यह वाली value है मतलब जो स्नूकर और चैस खेलते हैं यह जो आपके पास तीन डॉट्स है इसकी वैलीव है आपके पास 29 अब हम देखते हैं क्या हमें आगे दिये घहा है तो न equal value 11 students play only snooker and tennis snooker and tennis खेलने वाले कितने हैं आपके पास 11 और 6 students play only snooker and chess और 6 students आपके खेलते हैं snooker and chess तो यहां पर value आ गई आपके पास 6 और आप से क्या बोले गया था कि जो students only two games खेलते हैं उनकी total value है आपके पास 29 तो 11 और 16 17 माइनस हमने करें 29 में से जो हमारे पास यहां पर value आई वह हमारे पास 12 तो 11 और 16 17 और 12 29 तो हमारे पास जो students total two games खेलते हैं उनकी अमारे पास value आ गई अब आपसे क्या पूज़ गया है आप देखेंगे how many students play only tennis ठीक है अब आपको निकालना है only tennis की value तो आप इस value को solve नहीं करेंगे इस value को solve नहीं करेंगे तो यहां पर आप अपने time की बचत करेंगे आपको देखना है क्या निकालना है 49 अब हमारे पास एक ये वाला है ये वाला है और ये वाला है और एक ये वाला है तो total हमारे पास चार values है इसमें 11 और 15 16 और 22 28 तो 49 माइनस आपने करें 28 तो आपके बस value आई निकलके वो थी 21 तो 21 हो जाएगा हमारा सही answer ठीक है तो मैंने आपको तरीका पता है क्या करना ह सबसे पहले आप देखेंगे सबसे अंदर की वैल्यू निकालेंगे उसके बार क्योंकि यसे अंदर वाले जो हैं वो खेलेंगे तीन गेम थीक है इनकद आपको क्या करना है खूंत है यह आपने देखा च्लेग तूह 12 और 11 उसके पाद आपने देखा कि आप से पूचा क्य तो इस तरीके से टोटल टैनिस खेलने वाले थे आपके पास 49 सुदेंट्स जिसमें से यह वाले जो है 6 अब सुदी नहीं 6 तो आपका चला के ऊपर 11 पांच और 12 ठीक है यह आपके पास 28 और हमारे पास जो आंसर निकल के आया वो था 49-28 तो सही आंसर हो गया आपका 21 ओके नेक्स अगर आप देखें तो यह भी है आपका काफी अच्छा क्वेश्चन 27 से आप पहुचे 576 तक तो 19 से आप कहां तक पहुच पाएंगे अब अगर आप ध्यान से देखते हैं तो जो आपके पास वैलिव है 576 576 होता है आपका 24 का स्क्वेर तो इस क्वेश्चन में जो आपका logic लगाया है वो क्या है? 27 का आपने माइनस करा 3 फिर आपने उसका कर दीश्वेर boat 19 में हमने माइनस कर दीश्वे और उसका कर दीश्वेर तो इस question में में अगर आप इतना logic नहीं भी लगा पाते हैं तो आप एक चीज़ देखिए यहां पर आपके आपका e4 स्क्वेर नंबर होगा और स्क्वेर नंबर आपको कौन से मिल रहा है 328 नहीं है 543 नहीं है 498 नहीं तो सिर्फ आपको option number 3 एक स्क्वेर नंबर मिल रहा है तो अगर आप exam में logic भी नहीं लगा पाते हैं और आप आपके पास 256 ओके next ये भी काफी अच्छा question है 74 से आप गए 74 पर या तो इसमें इंटू का 1 हो सकता है या फिर डिवाइड का 1 हो सकता है अब ठीक है फिर 74 से आप गए 72 पर तो या तो लॉजिक इसमें माइनस का 2 हो सकता है माइनस का 2 तो मतलब दोनों में हो रहा है फिर 72 से आ में सीरीज पकड़ दी सीरीज किस तरीके से है डिवाइड वन माइनस टू डिवाइड थ्री तो नेक्स क्या होगा माइनस फॉर तो माइनस फॉर आपने करा तो आपके पास क्या आई वैल्यू ट्वेंटी अब हम इस कंडिशन को दोबारा चेक कैसे करते हैं यहां पर हमने कर है माइनस का फॉर तो नेक्स वैल्यू क्या होगी आपकी डिवाइड का फाइब तो ट्वेंटी डिवाइड राइड और पके पास फॉर ठीक है तो हमारे पास फॉर आगे हमारी जो वह गई साही चो आप देखेंगे टीस नीं लॉजिक कितने अच्छे तरीके से लगाया ह है ठीक है तो मतलब इस टाइप के लॉजिक से अगर आपको पहले से बता हूं है तो यह आप एक्जाम में अच्छे से कर सकते हैं अधाइस मतलब ऐसे लॉजिक एक्जाम में स्ट्राइक करना तो खाफी मुश्किल होता है ओके नेक्स्ट अगर आप देखें तो आपको यह दिया गया है फोरेस्ट का कोड़ है यह मैंगरोव का कोड़ है और आप से कोड़ पुझा है री इंकार्टिनेट का ओके तो एफ का कोड़ आपने निकाला जी और ओ से आपगाई यू पे अच्छा ओ से आपगई ऊपर ऑपकी और से आप से सपे है और से आप गई उके इस से आफ गई ऊपर तो इसमें में अपको बताता हूं क्या है मतलत है काफी ट्रेकी का हो हुआ इसमें भी आप देखेंगे एफ से आपके जी पर तो मतलब जो एफ क्या है आपका कॉंसोनेट तो कॉंसोनेट में आपने करा प्लस का वन लेकिन जो आपका वोवल है वोवल में आप वोवल लखेंगे ओके अब आपने देखा जैसे एफ का होगया जी लेकिन ओ कघुन निक सूंसट धुक्त ओओ निरिकर इनकाटनेट का अब आपने देखा R का होता है आपका S, ठीक है, S जैसे आपने देखा तो option number 3 आपका चला गया, फिर E, E क्या है आपका वोवल, तो E का जो next होगा coding वो होगया I, तो S के बाद आपका आगया I, तो आपका option number 2 भी चला गया, फिर next होगया आपका बस E के बाद I, तो I का next वोव D, E और D, E ये भी आपका सेम है, ठीक है तो आप directly S, I, O, D, E, मतलब C का हो गया D, और A का हो गया E, अब आप निकालते हैं R का code, R का हो जाएगा आपका S, तो यहाँ पे S भी सेम है E, अब आप देखेंगे, कि TCS ने इसमें options में कितने अच्छे से खेला है, यहाँ तक आप हैं कि आखरी का हम कैसे निकाल सकते हैं, आखरी का है आपका T, अब T क्योंकि यह आपका consonant तो उसका जो next वाला हो जाएगा, वो हो जाएगा U, और next है आपका E, तो E है आपका vowel, तो E का next हो जाएगा आपका I, यह हो जाएगा आपका U, I, मतलब option number 1, तो यह काफी अच्छा question में काऊंगा, वेकास इसमें logic तो काफी tricky था, और उसके साथ, और उसके बाद क्या T, से इसमें options भी काफी अच्छे से frame करें हैं, तो मतलब काफी easily हम options को eliminate नहीं कर पाए, ओके next है आपका यह alphabetical series का question आप देखेंगे कि E, J, N, Q, S, ओके अब हम देखते हैं इसमें logic E के बाद हम पहुचे J पे, तो हमने 1, 2, 3, 4, 4 alphabet हमने करें drop, J से हम गए N पे, तो 1, 2, 3, 3 alphabet drop करें, मतलब पहले हमने 4 alphabets drop करें फिर उसके बाद next में हमने 3 alphabets drop करें, तो N से हम गए Q पे, तो हमने 1, 2, 2 alphabets drop करें, Q से S पे गए, तो हमने 1 alphabets drop करा, अब S के बाद हम directly एक भी alphabets drop नहीं करेंगे, तो S के बाद हम पहुचेंगे T पे, तो जो आपका सही answer हो जाएगा, वो जाएगा T, मतलब option number 1, ओके, हाँ, ये भी काफी अच्छा question में कहूंगा, इस तैप के questions मुझे आपके banking में पूछे जाते हैं, बट SSE ने, वो सरी, TCS ने, SSE की reasoning में भी इस तैप के questions को पूछा है, आप देखेंगे, कि 7 friends बैठे हुए है, EFG, HI, JK, sitting in a circular table, ठीक है, 7 friends को में बठा देते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और 1 योगे, 7, sitting in a circular table, facing towards the center, तो ये देख रहे हैं, अंदर की side, F and I are immediate left and right of G, अब ये हमने बठा दिया G को, अब जो F है, वो immediate left है, जी के, तो G पैठ रहे हैं, अंदर की side, तो ये हो जाएगा, उनका right और ये हो जाएगा left, तो F is sitting to the immediate left of G, तो ये हो गई F की position, और I is sitting to the immediate right, ये हो गई I की position, H is sitting third to the left of G, ये हैं G, तो G के third left में क्या होगा, first, second, third, ये हो गया आपका H, और क्या बोलागा है, G and I, sorry, E and I are immediate neighbors of J, अब ये हो गया I, I का immediate neighbor यहाँ पे क्या है, G, तो यहाँ पे definitely आपका, J तो नहीं आ सकता, तो J के लिए आपके पास सिर्फ एक जगे बसती है, जोगी है ये, because E and I are immediate neighbors of J, immediate neighbor का मतलब क्या होता है, कि जो immediate neighbor है, वो इन दोनों लोगों के बीच में बैठेगा, तो ये हो गए आपके पास I, J और ये हो गए आपके पास E, आप से क्या पूचे है, who is sitting to the immediate right of H, अब ये बैठते हैं H, बैठ देख रहे हैं अंदर की side, तो ये हो जाए सिर्फ के बचे हैं, तो immediate right of H में कौन बैठेगा के, अब आप देखेंगे, कि options में TCS ने क्या लिखा है, who is sitting to the immediate right of H, और option में भी आपका H लिखा हूँ है, तो ये तब किस तरीके से possible हो पाएगा, एक second, इस question में हमने देखा कि किस तरीके से, जो banking type के questions भी आपके SSC में पूछे जा रहे हैं, तो उनके लिए भी आपको थोड़ी सी पहले practice करना होगा, तब जाके आप उस तरफ के questions को solve कर सकते हैं, नेक्स अगर आप देखें, तो यह आपका question जिसमें onion का code आपको दिया गया है, 201, potato का आपको code दिया गया है, 261 और आपसे code पूछा गया है, mango का, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो भी alphabet के places होते हैं, उसका हम sum करते हैं, आप देखेंगे, कि हमने देखा, ओ, होता है आप 53, 53 और 14, 67, तो हमने जब alphabetical places का sum किया, तो हमारे पास जो value आई वो थी, आपके पास 67, तो 67 का अगर हम multiply करते हैं, 3 से, तो आपके पास value आएगी, 201, similarly हम देखते हैं, potato, पोटाटो आपने देखा, तो P होता है, आपका 16, O 15, 31, 31, T 20, 51, 51 और 1, 52, 52, और 20, 62, 72, 72, और आपका 15, 77, 87, तो हमारे पास value आई, 87, 87 का भी अगर आप 3 से multiply करते हैं, तो आपके पास value आईगी, 261, यह आपका 0 है, और तो इसमें हम में, जो logic समझ में आया, वो क्या था, कि जो आपका alphabetical places का sum है, उसका multiply कर रहे हैं, 3 से, अब यह 3 value क्या हो सकते हैं, आ अगर आप देखें, तो 3 आपको vowel दिये गए हैं, और इस question में भी आपके पास 3 vowel है, अब यह तो वो मतलब coincidence हो सकता है, 3 vowels, otherwise intentionally वो 3 से multiply कर रहे हैं, अब directly हम code निकालते हैं, हम से क्या पुछे है, mango, ठीके M होता है आपका 13, N 14, तो 27 और 1, 28, 28 और 14, 42, 42 और 7, 49, 49 और 15 होता है, तो 54, 54 और 64, एक से करें, एक से करें, हमने कुछ इसमें mistake करें, mango का हम निकालते हैं, code 13 और 14, 27 और 1, 28, 28 और 7, 35, 35 और 15, आपके पास आगया, 50, तो हमारे पास mango का, जो alphabetical places का sum निकल क्या है, वो है हमारे पास 50, तो अगर हम देखें, इसमें वो वलतो हैं, हमारे पास 2, और अगर हम 2 से multiply करते हैं, तो हमारे पास value आईए 100, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें जो logic है, वो directly ये है, कि आपने alphabetical places का sum कर रहा, और उसका आपने 3 से कर दिया multiply, तो हम directly इसमें कर देंगे 15 into 3, तो हमारे पास जो सही answer आएका, निकल के वो आएका 150, तो 150 हो जाएगा आपका सही answer, ठीक है, logic मैंने आपको बताया, क्या है, alphabetical places का आपने कर रहा, sum, और sum को आपने 3 से multiply कर देया, ओके next आपका ये, आपसे code पूचे गया है, who का code इसमें क्या होगा, तो सबसे पहले अगर मैं आपको बता हूँ, तो आपने देखा, कि यहाँ पे आपसे बोला ग B, S आपको कहीं मिल रहा है, क्या, तो K मिल गया, तो यह option चला गया, म посмотреть 3 option नहीं हो सकता, who is first, who is first, में आपका who है, तो who का code definitely Z, K, V में से होगा, अब इसमें अगर आप देखें, तो Z आपका है, Y नहीं है, तो यह भी चला गया, G नहीं है, तो यह भी चला गया, तो पIGHTला है कि दो line हमने read करी और हमने तीन option को eliminate कर दिया तो option no.1 हो जाएगा आपका सही आंसर इसमें अगर आप देखें तो यह जो बीच वाला figure है यह मतलब पहले तो अगर आप देखें जो इसका पॉइंटेड है वह नीचे की डिरेक्शन में है मतलब इसके बाद वह इस डिरेक्शन में आगया मतलब उसने 45 डिगरी पर इस डिरेक्शन में आ गया तो जो आपका इस डिरेक्शन में फिर वो इस डिरेक्शन में और नाय जाएगा तो हमारे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ब्लड रिलेशन का अगर आप देखें तो महेश इस दे फादर ओफ रीवा यह है महेश महेश इस फादर ओफ रीवा अब रीवा मैं पूरा इसलिए लिख रहा हूं कि क्योंकि बाद में रितू भी आपको दिये गया है तो आर में आपको हो अगे बना दिया प्लस एंड पैटनल ग्रैंट फादर ओफ वज्च तो महेश के डिफनी ली कोई सन भी होंगे और जिनकी कोई प्रिवी होंगी तो तब ही उनके सन है और यह है इनका बेबी कौन है वंच तो आपको condition समझ में है क्या थी महेश is the father of Riva यह हमने बना दिया और paternal grandfather of Vans तो definitely महेश के यह है son यह है उनकी wife और यह हो गए आपके Vans अब आकाश is the brother of Riva अब यहाँ पर सिर्फ आपकी एक condition बसती है यह है Riva और यह है आकाश यहाँ पर आगे आपके आकाश इस the brother of Riva आकेश is the brother of Riva and father of Vans ठीक है तो यह भी condition सेट अफ़ा हो गई father of Vans and Ritu तो यह हो गए Vans और यह हो गए आपके Ritu और यह दोनों हो गए आपके sibling तो sibling हम form करेंगे ऐसे square के अंदर और रिवा और आकाश भी हो गए आपके sibling तो यह आपका चला गया एक square के अंदर और क्योंकि यह है आपका circle type में तो यह हो जाएगा आपका merit couple अब आपसे क्या बोलागा है Ritu is the only daughter of आकाश and Maya अब Ritu है only daughter ठीक है तो यह हो गए आपका daughter हमने point करा minus से यह हो गए आपका minus तो Ritu जब only daughter है तो once definitely क्या होंगे आपके son ठीक है तो Ritu is the only daughter of आकाश and Maya तो यह हो गए आपके पस Maya यह हो गए M-A-Y-A तो Maya हो गए आपकी wife और यह हो गए आपके महेश आपसे क्या बोचाए कि how is Maya related to महेश तो यह हो गए आपके पस Maya Maya हो गए daughter-in-law of महेश because Maya कौन है यह जो आकाश है इनकी wife तो यह है महेश की daughter-in-law तो आपके पस सही option आया option number one डिरेक्ली आपको कुछ नहीं करना है जो जो conditions आपको दी गई है वो आप place करते जाए और आपका blood relation easily solve हो जाएगा ओके तो इस type के question में भी वही है logic जो पहले से TCS follow करता है मतलब यह logic अगर मैं आपको बताऊं तो अभी तक मैंने 9 shift कराई है और 9 shift में ही यह logic मुझे एक question में तो definitely मिला है 15 और 9 आपका हो गया 24 और उसमें इंटू कर रहा है हमने 6 तो इसमें logic क्या है A plus B into A minus B अब यह हमारा है question number 9 तो आप लोगों को क्या करना है इसको आप solve करिए और नीचे comment box में आपको इस कहां से लिखना होगा next है आपका question number series का तो इसमें हम सबसे पहले निकालते हैं difference हम आपने देखा 61 & 99 तो इसिल है आपके पास 38 99 से आप गई 52 तो डिफरेंस ऐ आपके पास 52 & 153 172 पा इद ट्वेंटेटीट नीचे था की तो इसे यहां बहले है सिंचस माई 257 घतशलब है तो इहँआं पर इस वाब तो यहां पर है है 90 अब यह तो हमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो फिर हम इसका । इसक डिफ्रेंस को जया हुए क्वे सॉओर तो यहां पर नंबर के आया आपके बढ़र 24 तो 90 प्लस 24 114 तो 312 में आपने आइड करा 312 में आपने आइड करा 114 तो आपके पास आए 624 426 तो यह हो गया option number 2 इस तेक के questions में आपको क्या करना है अगर जैसे आप इसमें देखेंगे कि इसमें multiply या divide की कोई trick तो है नहीं इसमें कोई ना कोई number आप definitely प्लस कर रहे हैं तो हमने एक-एक number हम difference निकालते गए तो single difference से हमें कुछ भी समझ में नहीं आया उसके बाद हमने double difference निकाला double difference के बाद हमें triple difference भी निकालना पड़ा उस तरीके से हमने इस question को solve किया ओके next आप देखें तो इस question में वेकर आप देखें तो हम निकालते हैं difference number series का equation difference आया 81 difference आया 49 difference आया 25 तो next यह जो है difference आप देखेंगे यह है 9 का square यह 7 का square यह 5 का square तो हमारा जो series चल रहा है वो है odd number का square तो यह होगा आपका 3 का square मतलब 9 तो 143 मैंनेस 9 134 तो option number 2 ओके next आपको flask का code दिया गया है यह मैं आपको लिखके बता देता हूं F L A S K I P F Y R ठीक है वह आपने देखा F का code आपने लिखते हैं आई तो मतलब 1 2 2 alpha आपने करें ड्रॉप ठीक है फिर L का code आपने लिखा P तो 1 2 3 3 alpha आपने करें रॉप मतलब पहले आपने दो alphabets drop करें next आपने तीन alphabets drop करें फिर A से आपका F पे तो 1 2 3 4 फिर आपने चार alphabets drop करें तो आपको एक दो 3 4 5 6 ठीक है तो logic हमने पकड़ लिया क्या है अब हम directly code निकालते हैं तूर्स का ठीक है तो आपने यहाँ पे लिखा T ती कहाँ पहले हमने दो alphabets drop करें तो 1 2 तो हमारे पास क्या आया W आपको 4 option में मिल रहा है फिर हम आते हैं O पे O में हमने जैसे T में हमने पहले दो alphabets करें थे drop तो O में हम करेंगे 3 ठीक है तो P Q R तो next क्या होगे आपके पास S तो W के पास आया S तो मतलब option number 4 चला गया और option number 3 भी चला गया अब हम आते हैं next पे next क्या है आपका T O U U में आप क्या करेंगे 4 alphabets drop करेंगे तो U के बाद 1 2 3 4 तो आपके पास क्या आया Z बतब WSZ WSZ option number 2 भी चला गया option number 1 हो गया हमारा सही answer बाकी इसको पूरा solve नहीं करेंगे हमने option elimination किया तीन options को बटाया और एक option सही answer हो गया ओके इस टाइप के questions में आपको logic मैंने पहले बताया है क्या तो आप पहले का logic देखिए last के साथ या फिर आप last का देखिए second last के साथ तो इस question में पहले हम first alphabet का logic देखेंगे last के साथ तो वह आपने देखा वी एन वी एन आठ के एदस बी आर क्यूजी पहले और लास्ट में तो कुछ भी logic समझ में नहीं आ रहा है तो हम देखते हैं लास्ट का second last से ठीक है आप तो यह नहीं है च्में आप गए एन तो एक दो तीन च्र पांच पांच यह question भी काफी अच्छा question मैं काऊंगा आप देखेंगे 68 से आपको पहुचना है 19 तक और 164 किस तरीके से relate कर रहा है अब 68 19 तक पहुचने में आपके पस दो तरीके हैं यह तो आप 19 इंटू 3 करिए तो आपके पस आएगा 57 उसमें आपने प्लस का करा 11 अजर्वाइस आप 19 इंटू 4 करिए तो आपके पस आएगा 76 आपने करा माइनस का एट अब 164 में हम देखते हैं कि कौन से नंबर में हम इंटू 3 करने पर 11 तक बहुच सकते हैं तो मतलब उसमें हम यह तो पहले हम 11 का माइनस कर देते हैं तो हमने देखा 164 हमने माइनस करा 11 तो आपके पस आया 153 अब उसको हम करेंगे आच्छा काफी लोगों को शायदे ट्रिक समझ में नहीं आएगी मैं आपको बदाता हूं जैसे देखिया आपने यहां पर हमने करा था नाइंटी इंटू 3 प्लस का 11 तो हम पहुचे थे 68 पे अब यहां पर हमारे पास वैल्यू क्या है 164 तो उसमें डेफिनेटली हमने नंबर लिया एक्स जो हमारा आंसर होगा इंटू 3 करा प्लस का हमने करा 11 तो 11 आ 51 लेकिन 51 हमारे पास option में नहीं है तो यह वाली जो trick हो गई हमारी गलत अब हम इसमें जो option number 2 हमने put कर रहा था मतलब जो हमने condition number second बनाई थी यह वाली कि 19 इंटू 4 divided by 8 यह वाली condition पूट करके हम देखते हैं बिकोज यह वाली condition तो हो गई गलत इस condition से हमारा answer आ रहा है 51 अब आपका 164 is equal to x into 4 minus 8 अब यहां पर minus 8 है तो यहां पर जाके वह plus 8 हो जाएगा plus 8 मतलब 172 172 क्या हो गया x into 4 तो इसको हम 4 से डिवाइड करते हैं 172 divided by 4 आपके पसाएगा 43 तो 43 हो गया आपके सही answer ठीक है logic आपको समझ में आया क्या था 19 से 68 तक पहुचने के 2 रास्ते थे तो 164 तक पहुचने के भी आपके बास दो रास्ते निकल के आएंगे तो दोनों रास्तों से हमने निकाला answer और हमारा एक answer इसमें satisfy हो गया कि नेक्स इस टाइप के questions भी टीस ने काफी जादा पूचे हैं C H S X और C तो इस टाइप के questions में क्या हो रहा है जो आपको first number हो रहा है ना इसकी series तो repeat हो रही है अब जैसे आपने देखा कि यहां पर C H S X C तो C के बाद आपके पास दुबारा क्या आएगा H तो हमारा जो पहली value होगी वह होगी H तो option number 3 भी चला गया 4 भी चला गया और first भी चला गया तो सिर्फ हमारा option number 2 निकल के आ रहा है तो वो definitely हमारा सही answer होगा अब एक बार हम रिस्क नहीं लेते हैं हम second alphabet भी चेक कर लेते हैं second alphabet आपने देखा a e i m q ा क्यों एक के बाद आपने e देखा तो तीनड्र public करें ए के बाद iँदेखा तो तीन ड्रॉब करें eET के बाद i 3 बड़ कम एं के बात q क्यों देखा तीन डॉब करें तो k уг के बाद हमने तीन डॉप करें तो हमारे पास आया u तो हमारा सही आंसर होगा HU, HU जह definitely option number 2 सही आंसर है, okay, next है आपका R, J, B, R, J, B, code क्या है, T, G, F, आपने देखा, R का code होगा है T, मतलब इसमें हमने एक alphabet को drop करा, J के बाद हम गए G पे, मतलब इहां पे हमने plus का 1 alphabet drop किया, तो J से हम गए G पे, तो minus के 2 alphabet drop करें, और B से हम गए F पे, तो plus के 3 alphabet हमने drop करें, आपको logic समझ में आए क्या था, R से हम गए T पे, तो हम आगे जाएंगे और एक alphabet को drop करेंगे, J से G पे आए, तो पीछे आएंगे और दो alphabet को drop करेंगे, अब हम निकालते हैं हमारा code, जो की है आपका Q, P, G, Q, P, G, Q से हम जाएंगे आगे और एक alphabet को drop करेंगे, Q से हम गए आगे और एक alphabet को drop करेंगे, तो हमारे पास क्या है, S, S हमने ही देखा, तो option number 3 भी चला गया, और 4 भी चला गया, तो मैं आप देखेंगे कि हमेशा मैं option elimination के use करता हूँ, पर तब जितने option आपके गलत हो सकते हैं, वो आप हटा देजिए, तो कभी-कभी क्या होता है न, जैसे आप, आपने सही answer तो निकाल दिया, तो यह आएगा, आपके पास SM, SM के option number 1 हो जाएगा, सही answer, option number 2 भी होगा, आप कलत, ओके, 240 से आप गए, 120 पे, तो इस question में, 120 पे, 2, 2.5, हाँ, इसमें logic क्या है मैं आपको उता था हूँ, पहले हमने, into करा, 0.5 से, ठीक है, फिर हमने into करा, 1 से, फिर हमने into करा, 1.5 से, फिर हमने into करा, 2 से, और फिर हमने into करा, 2.5 से, तो मत, आप देखेंगे, 240 इंटू 1.5, आपके पास आया, 120, 120 इंटू 1 करेंगे, 120, 120 इंटू 1.5, 180, 180 इंटू 2, 360, 360 इंटू 2.5 मतलब, 360, 720 और 180, 900, तो हमारा जो सही आंसर निकल क्या है, वो है 120, मतलब, option number 1, ओके? अब हम आते हैं, next question है, हमारा mania, alphabetical coding का, आप देखेंगे, कि M, A, N, I, A, ठीक है, code क्या हो गया, आपका, N, Z, O, H, Z, M का code हो गया, N, मतलब, next, plus का 1, A हो गया, Z, minus का 1, N हो गया, O, plus का 1, और I हो गया, H, minus का 1, और A हो गया, Z, minus का 1, अब इसमें, अगर आप देखें, तो, देखो, मारा आपको बताता हूं, यह भी एक, मतलब, logic काफी अच्छा है, मारा आपको बता हूं, M से आप गये, N पे, तो plus का 1 हो गया, मतलब, हमने यहाँ पे, जो, alphabetical की place है, बहाँ पे, हम plus का 1 कर रहे हैं, इसमें, plus का 1 हम drop नहीं कर रहे हैं, alphabet को, A से Z पे गये, तो, minus 1, N से O पे गये, तो, plus का 1, I से H पे गये, minus 1, A से Z, minus 1, तो, इसमें logic क्या है, मैं आपको बताता हूं, plus minus, plus minus का logic नहीं है, इसमें logic क्या है, जो आपके पास consonant है, consonant की जो place value, इसमें आप कर रहे हैं, plus का 1, और जो vowel के place value, इसमें आप कर रहे हैं, minus का 1, बस यही logic आपको इसमें निकालना था, उसके बाद आप question को easily solve कर सकते हैं, अब अगर आप चाहें, तो चलो, मैं solve करके बता देते हूं, जब इतना करी लिया है, तो, ओके, अब आपको क्या निकालना है, code donkey का, D, O, N, K, E, Y, अब D, क्योंकि क्या है, आपका consonant, प्लस का 1 करेंगे, तो आगे आपके बस E, E आपने देखा, option number 2 चला गया, O है आपका vowel, तो माइनस का 1 करेंगे, तो आपके बस आगया, E, N, E, N है option number 1 चला गया, अब N है आपका consonant, तो प्लस का 1 करेंगे, N के बाद आगया आपका O, तो E, N, O, option number 3 भी चला गया, तो option number 4 हो गया, आपको सही हैं सा, logic मैंने आपको बताया, क्या था, consonant में प्लस का 1 कर रहे हैं, और vowel में माइनस का 1 कर रहे हैं, इस ताप के question का logic मैंने आपको पहले ही बता दिया, क्या हो सकता है, या तो हम first का relation देखेंगे last के साथ, या second का देखेंगे second last के साथ, अब आप देखेंगे कि L से आप गई V पे, L से आप गई V पे, तो यहाँ पर प्लस का 10 हो रहा है, S से M में भी नहीं हो रहा है, D, H, ठीक है, C, V, ठीक है, first और last में तो logic हमें समझ में नहीं आ रहा है, तो हम देखते हैं, last का second last के साथ, P और V में हम देखते हैं, तो P और V में आपने देखा, 1, 2, 3, 4, 5, 5 alphabet हमने करे हैं, drop, अब हम G से गए M पे, तो G से M पे, 1, 2, 3, 4, 5, दोबारा हमने 5 alphabet drop करें, अब J से हम गए H पे, तो J से H पे हम 2 alphabet हमने करें, drop, और D से अगर हम V पे भी जाते हैं, तो 1, 2, 3, 5, नहीं, यह भी satisfying हो रहा है, शहीद अब मुझे लग रहा है, पूरा ही आपको देखना पड़ेगा, एक second, एक second रोकिएगा, तो इस question का logic काफी tricky है, मैं आप लोगों को बताता हूँ किस तरह से हैं, L, R, P, V हमने लिखा यहाँ पे, L हो गया 12, R 18, P 16, और V भाइस थीक है, SYGM, 19, 25, 7, 13, और DBJH, 4, 2, 10, 8, और CNDV, 3, 14, 4, 22, अब इस question में अगर आप देखेंगे, तो logic है, ईवन और ओड का, तो पहला वाला जो आपने देखा, इसमें आपको पूरे मिल रहे हैं, आपके Even Values, जो 2nd वाला है, उसमें आपको पूरे मिल रहे हैं, Odd Values, और जो 3rd वाला है, उसमें आपको मिल रहे हैं, पूरे Even Values, और जो आपका option number 4 है, इसमें आपको Even के साथ, Odd Values भी मिल रहे हैं, मतलब 3 के साथ आपको 14,4,22 मिल रहा है तो definitely आपको option number 4 हो गया mix वाला क्योंकि आपके यह हो गया even, odd, even और इसमें आपको even और odd दोनों मिल रहे हैं तो यह definitely होगा आपका सही answer यह logic मुझे लगा कि इस condition में, इस question में satisfy करेगा इसके अलावा कर आपको कुछ और logic लगता है कि जो इस question में satisfy कर सकता है तो वो आप नीचे comment कर सकते है ओके next है आपका look का code आपको दिया गया है 2320 ball का code है आप से code पूझे गया help का तो पहले हम directly हम look का निकाल देते हैं एक second आपने यहाँ पर दिखा L double okay L का code होता है आपका 12 O का code होता है आपका 15 O का code होता है आपका 15 और L का code होता है आपका 11 अब ठीक है आपने दिखा कि आपको यहाँ पर दिये गए 23 और 30 अब आपको इसमें logic समझ में आया का क्या था जो इसमें coding है वो कुछ इस तरीके से है कि पहले हमने 12 और 11 का सम किया तो हमारे पास आप आप वैली वाई 23 नेक्स हमने 15 और 15 का सम किया तो हमारे पास वैली वाई 30 अब आप देखेंगे कि बतलब यह logic कितना खतरनाक है एक्जाम में ऐसे logic करना काफी मुश्किल होता है अब हमने बॉल का code नहीं निकालते हैं डिरेक्टली निकालते हैं code help का ठीक है तो यहाँ पर हमने लिखा help ह, E, L, P ठीक है, H होता है आपका 8 L होता है, उस और E होता है 5, L 12 और P होता है आपका 16 तो 8 और 16 मतलब first का code और last का code हमने करा प्लस तो 8 और 16 24 और 5 और 12 17 तो सही अंसर होगा आपका 24 17, 24 17 नातलब option number 1 logic मैंने आपको बता है क्या था directly आपको first alphabet और last alphabet को जो place है वो sum करना है और same आपको करना है second और third के साथ इस type के questions भी आप easily कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ कुछ नहीं होता है सबसे पहले आप इसमें count करेंगे कि आपके पास alphabets कितने हैं तो इसमें alphabets है आपके 15 तो जो आपकी series है वो या तो 3 alphabets ऐसे हैं जो 5 बार repeat हो रहे होंगे अलब इस 5 alphabets ऐसे हैं जो 3 बार repeat हो रहे होंगे अब आपने एक चीज़ यहां पर देखी कि पांच में नमबर पर यहां पर है S और यहां पर आएगा S और यहां पर भी आपका last में है S तो definitely आपका जो S है वो last number पर आ रहा है और वो repeat हो रहा है तो इस question में जो आपकी series है वो यह है कि जो आपके 5 alphabets है तो second last में आपके पास क्या आ रहा है R तो यहां पर हमारे पास आ जाएगा R अब यह 5 की series हो गोई तो यहां पर जाएगा Q अब Q के बाद क्या आ रहा है K तो हमारी जो series निकल गया है वो आई Q, K, T, R, S तो यह हमने पहले के 5 पकड़ लिए और यही 5 तीन बार repeat हो रहे है तो Q, K, T, R, S और Q, K, T, R, S तो यहां पर आपके आपके बाद जो सही answer निकल गया है क्या है K, R, Q, T K, R, Q, T, K, R, Q, T यहां पर चलाएगी K, R, Q, T, S, Q, T S, Q, T, S, Q, T यहां पर है option number 2 ठीक है तो यह हो जाएगा आपको सही answer logic मैंने आपको बताया किस तरीके से निकलना है पहले आप alphabets को count करेंगे फिर आप देखेंगे कौन सी series repeat हो रही है उस तरीके से आप easy solve कर पाएंगे ओके next आपको देखना है यह वाला सबसे पहले आप देखेंगे is equal to a sign last में है मतलब आपको निकलना है value 56 अब आप देखेंगे divide का sign आप कहा कहा पर लगा सकते है आपने देखा divide का sign है यह तो आप पहले में लगा सकते है 34 divided by 17 यह फिर आप last में लगा सकते है मतलब 18 divided by 6 मतलब आप देखेंगे लगा सकते है अब यहाँ पर divide का sign second जगे पर है तो यह option हमारा चला गया अब हम directly solve करते है अगर आप देखेंगे मतलब हमारे पास कोई option नहीं बसते है हमें option लगा के ही check करना पड़ेगा 34 divided by 17 तो हमारे पास आईया 2 2-54 प्लस 18 into 6 18 into 6 होता है आपका 108 तो 2-54 हमारे पास आया माइनस का 52 माइनस का 52 प्लस में हम करेंगे 108 अरे हाँ यह तो आगे 108 108 108 माइनस का 52 तो हमारे पास value क्या आगई 56 तो option number second होगे satisfy directly हमने कुछ नहीं करा divide का sign देखा उसके बाद हमने options पूट करके ही check करना होगा कोई हमारे पास इसके अलावा कोई अजर option नहीं है 5 और 16 से आप गए 70 पे 8 5 और 16 का अगर हम difference निकालते हैं तो वाई का हमारे पास 11 11 into 7 करके हम हाँ तक बहुच सकते हैं और 8 और 19 का difference निकालते हैं 13 तो नहीं एक सिकेंड लोके 5 और 16 होता है आपका 21 ओके ये वाला question भी काफी अच्छा question में कहूंगा अगर दिखें तो 5 into 16 आपने करा तो 5 into 16 आपके पास value क्या आई 80 और 8 into 19 आपने क्या करा तो value आपके पास 152 और इस question में जो logic है वो ये है कि पहले के दो numbers का product कर रहे हैं फिर उसमें से आप करेंगे minus कर 3 ठीक है similarly आपने करा 13 into 12 तो 12 का square होता है 144 और 13 और उसमें plus कर रहे है 12 तो आपके पास 156 156 minus 3 तो सही answer होगा आपके पास 153 option number 1 यह 5 फ्रेंट्स आपके बैठे गए हैं इन्हें circular table facing the center चलिए इन्हें बठा देते हैं एक दो तीन चार और यह होगए पाच अब VCR कर ठीक है कोई भी repeat नहीं हो रहा है तो हम initial 6 कर सकते हैं विष्णू इस इमेडिये राइट अब यह बैठे हैं sitting around a circle table facing the center अब विष्णू इस इमेडिये राइट अफ काव्या तो यह होगए विष्णू इमेडिये राइट अफ काव्या ठीके चिराग इस third to the left of काव्या third to the left मतलब काव्या के first second third तो यह होगए आपके चिराग सुर्भी के लिए यहाँ पर दो सुर्भी चिराग के पास नहीं है तो सुर्भी बैठ गया यहाँ पर और आपका कौन बचा है आर तो आर आगा यहाँ पर आपसे क्या बुच गया है second to the left of काव्या यह है काव्या काव्या का यह है है राइट सुर्भी काव्या का यह है राइट तो second left होगे आपके आर मतलब रेना रेना मतलब option नमबर टू ओके हां next है आपका question साथ से आप पहुंचे 56 पर तो मतलब आपको समझ में आया 7 इंटू आपको करना है 7 प्लस 1 7 इंटू 8 और नेक्स वह आपका 11 तो 11 इंटू आप करेंगे 11 प्लस 1 तो मतलब 11 इंटू 12 इंटू 12 होता है आपको 132 तो option नमबर 1 इजी क्वेश्चिन था कि एवरेज स्कूर ऑफ मिताली बिफॉर दर स्टाट ऑफ वुमेंस मैच ठीक है यह है यह था तो यह क्वेश्चन भी मैं का क्वेश्चन है पता नहीं है रीजिनिंग में आ गया है तो यह आप लोगी कर सकते हैं सौल कोई बड़ी बद नहीं है ओकी यह वाला question है काफी अ है आपको बताना है कि next वाला जो है यह वाला figure कौन सा होगा तो सबसे पहले इसमें हम यह वाला जो Arrow आपको दिया गया है यह देखते हैं एरो आपने देखा कि पहले यह उपर के साइट पॉइंट कर रहा है, नेक्स्ट वह इस डिरेक्शन में चल रहा है, फिर एरो इस डिरेक्शन में आ गया है, तो जो नेक्स्ट फिगर होगा, उसमें एरो इस डिरेक्शन में आएगा, तीक है, अब इस डिरेक्शन में आपको क पहले आपको इस direction में मिल रहा है ठीक है उसके बाद वह circle यहां चला गया उसके बाद वह circle यहां पर आ गया तो जो next वाला figure होगा उसमें definitely आपका circle यहां पर मिलेगा आपको तो यहां पर आपका इस इस figure में भी नहीं है तो यह भी चला गया तो डेफिनिटी option number 4 हो गया आपका सही answer कुछ नहीं करना है एक-एक element आप चेक करेंगे और option elimination का यूज करते चाहेंगे कि नेक्स्ट भी आपका यह है number series का question जिसमें अगर आप देखें तो आप पहले निकालते हैं difference difference आया हमारे पास 3 का difference आया 3 का फिर मैं इस में multiply की series होगी पक्के मैं नहीं देखो मैं आपको बताता हूं साथ से आप पहुचे 11 तक तो या तो आपने into 1 plus का 4 किया या फिर into 2 minus का 3 किया फिर आप 11 से पहुचे 14 तक तो 11 से 14 तक definitely आप into 1 plus का 3 करेंगे और into 1 plus का 3 करेंगे अब 14 से आपको पहुचना है 28 तक तो definitely आप करेंगे into 2 minus का 3 तो यह वाली जो हमारी condition है वो गलत हो गई विकोज नीचे वाली condition वो हमारी satisfy हो रही है अब next में आपने क्या करा into 2 minus 3 तो कर दिया जब 14 होगे 28 minus 3 आपका होगे 25 और next में आप करेंगे 25 में आपने into करा 1 और आपने plus का कर दिया 4 ठीक है तो यह होगे आपके पास plus का 4 25 से आप गए 29 पर 29 से आपको जाना है 55 तो आप क्या करेंगे into 2 minus 3 ठीक है into 2 मतलब 29 into 258 minus 3 फिर next आपकी जो series होगी into 1 plus का 4 तो 55 plus का 4 हो जाएगा आपके पास 59 तो यह होगे option number 1 तो पहले की यह जो है series उसमें हमने क्या करा है into 2 minus 3 into 1 plus 3 करा है ठीक है फिर उसके बाद हम into 1 plus का 4 कर रहे हैं फिर उसके बाद हम into 1 plus का 5 करें ओ सॉरी यह फोन नहीं होगा 5 होगा इसमें आप देखेंगे कि TCS कितने अच्छे से खेल रहा है into 2 में तो आपने माइनस का 3 कर रहा है लेकिन into 1 में plus 3 कर रहा है फिर आप उसमें करेंगे plus का 5 तो 55 plus 5 आपके पास सही अंसर आजाएगा 60 तो 60 आपका इस question का सही अंसर कि अपके नेक्स क्ठ क का कोड़ आपका G X S अब आपने देखा कि इसमें भी हम वह निकाल लेते हैं ABCD का है हमारी यह लगी ठीक है अब K से आप पहुचे G पे K से आप पहुचे G पे तो 1, 2, 3 3 हमने drop करें C से आप पहुचे X पे तो 1, 2, 3, 4 और H से हम पहुचे X पे तो opposite होगे अच्छा इसमें अगर आप अगर ध्यान से देखते हैं तो K से आप पहुचे G पे ठीक है तो हमने 1, 2, 3 3 alphabets हमने करें drop और हम गए पीछे की side C से हम गए X पे तो यह होगे आपका opposite और H से गए S पे तो यह भी होगे आपका opposite तो इसमें logic होच इस तरीके से है कि पहले हम 3 alphabets drop करेंगे और जो आखरी के 2 हैं उसमें हम opposite देखेंगे तो अब हम देखते हैं T T से हम गए S, R, Q तो हमारे पास आगया P ठीक है P होगया तो option number fourth चला गया और first चला गया और J होगया तो J का opposite होगया Q और D का opposite होगया H तो P, Q तो sorry D का होगया W तो P, Q, W तो मतलब option number 2 होगया हमारा सही answer ठीक है option number 2 okay next है आपका D, H, L, P alphabetical series का है इसमें भी हम A, B, C, D निकाल लेते हैं okay ठीक है D, H, L, P D से हम गए H पे तो 1, 2, 3 3 drop करे H से L पे 1, 2, 3, L से P पे 1, 2, 3, हम P से 1, 2, 3 alphabet हम ने करे drop तो हमारे पास आगया T, T जैसे हमने देखा option number 3 आपका चला गया J, D, X, R अब J से आप गए T पे तो 1, 2, 3, 4, 5 5 alphabet drop करे D से X पे दुबारा 5 drop करेंगे X से R पे दुबारा 5 drop करेंगे फिर हम R से डिरेक्ली drop करते हैं 1, 2, 3, 4, 5 तो हमारे पास आगया L तो T के बाद आया L तो option number 1 भी चला गया आपका अब हम third वाला check नहीं करेंगे क्योंकि third option number 2 में और 4 में दोनों में same है X, X तो directly हम जाते हैं last वाले पे Z, P, F, V Z के पाद आपने आया वाद आया P तो मतलब इसमें हम 9 alphabets drop कर रहे हैं P से आप गए H पे 9 alphabets drop करें और H से आप गए उस और हम देख रहे हैं last वाला P से आप गए F पे P से आप गए F पे और F से आप गए V पे तो V के बाद हम देखते हैं कि 9 alphabets जब हम drop करेंगे तो हमारे पास कौन सी value आएगी V के बाद 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो हमारे पास value आ रही है L तो T L X L because third वाला हमने check इसली नहीं कर रहा था because वो second और fourth वाले में same आ रहा था तो हमारे पास second option भी चला गया तो हमारे जो सही answer होगा वो का option number 4 अब आप देखेंगे कि इस तरीके से मैंने आपको तेरा तारिक के जितने important questions थे वो करा दिये कुछ questions काफी tricky थे जैसे मैं आपको बताऊं ये वाला जो था आपका question into 2 minus 3 कर रहे थे into 1 में plus 3 कर रहे थे into 1 में plus 4 कर रहे into 2 minus 3 into 1 plus 5 इस तरीके से ये questions tricky बनाए गए है ठीक है अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो like करिए जो भी आपको doubt है आप comment कर सकते हैं चैनल को subscribe करें thank you very much